सर्दियों में अगर मटर का निमोना नहीं खाया तो क्या खाया? तो पहली सर्दी का ये पहला निमोना आपके लिए मैं लेके आई हूँ। और ये देखिए इसका टेक्सचर और कलर देखिए, एकदम वैसे ही आपका घर में निमोना बनने वाला है। तो चलिए इसको बनाते हैं, बहुत ही टेस्टी निमोना है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है एक किलो मैंने हरी मटर ली है, फ्रेश मटर लेनी है क्योंकि जो निमोना है वो फ्रेश मटर से ही बनाया जाता है, जैसा कि आप लोगों को पता ही है। तो यहाँ पे मिक्सी में डाल के मैं सारे जो ये मटर है उनमें से कुछ थोड़ा सा बचा लूँगी और सारों को यहाँ पे दरदरा पीस के तैयार करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मटर मैं डाल लेती हूँ। तो यहाँ पे थोड़ा सा मटर मैं बचा के रख लूँगी। तो ये देखिए इतना सा मटर मैं बचा के रख लूँगी। और यहाँ पे अब इस जार में मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा धनिया पत्ता और एक हरी मिर्च यहाँ पे डाल दूँगी मैं तोड़ के, ताकि जो कलर है ना मटर का बहुत बढ़िया आ जाए। अब यहाँ पे इसे दरदरा पीस के तैयार कर लेंगे। अब ये जो मटर वाला बाउल है ना, इसी में यहाँ पे मैं जो ये मटर मैंने पीसा है ना, ये सारा यहाँ पे डाल दूँगी। आप देख सकते हैं दरदरा पीस के तैयार किया है मैंने यहाँ पे। तो यहाँ निकाल लेते हैं सारा। निकालने के बाद फिर आपसे मैं आगे बताती हूँ क्या करेंगे। तो यहाँ पे सारा जो मटर है मैं निकाल चुकी हूँ और यहाँ पे इसको मिक्स कर लेते हैं। जो ये मटर है ना, जो मैंने रखे हुए थे बचा के, इसके अंदर मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो सिलबट्टे पे भी पीस के बना सकते हैं। अब एक बड़ा चम्मच तेल डाल लिया है मैंने सरसों का और दो आलू लिए हैं। यहाँ पे इसे हम फ्राई कर लेंगे आलू को अच्छे तरीके से, जब तक इसमें एक अच्छा सा कलर ना आ जाए। तो आलू यहाँ पे देखिए अच्छे से गोल्डन फ्राई हो चुके हैं। तो यहाँ पे निकाल लेते हैं। और यहाँ मैंने देखिए आलू के बड़े बड़े टुकड़े किए हैं। तो ये आप पे निर्भर करता है कि आलू आप कैसा रखना चाहते हैं। थोड़ा सा तेल मैंने इसमें और डाल लिया है, दो बड़े चम्मच हो गए हैं। यहाँ मैंने तीन मैंने प्याज लिया है, तो यहाँ पे इसे मैं डाल दूँगी। और देखिए प्याज मैंने यहाँ पे एकदम बारीक बारीक काट के यूज़ किया है। यहाँ पे हमें इसको पीसना नहीं है, बस एकदम बारीक बारीक काट के यूज़ करना है। तो यहाँ पे बस प्याज को हल्का सा हमें भून लेना है हाई फ्लेम पे। तो यहाँ पे प्याज को भून लेते हैं। तो ये देखिए प्याज यहाँ पे हल्का सा भुन गया है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ मैंने अदरक लहसुन को कूट के यूज़ किया है, आप पेस्ट भी डाल सकते हैं यहाँ पे। तो बस यहाँ पे अच्छे से इसको मिक्स करके थोड़ी देर इसको भी भून लेना है। तो बस यहाँ पे भून लेते हैं इसको। और यहाँ पे लहसुन अदरक भी भून गया अच्छे तरीके से। अब क्या करना है, जो हमने मटर अब दरदरा पीस के रखा हुआ है ना, वो इसमें अब डाल देंगे। तो सारा जो मटर है इसमें डाल देते हैं। जो भी जितना भी मटर हमने यहाँ पे रखा था सारा डाल देना है, साबुत वाला भी और पिसा वाला भी। अच्छे से एक बार इसको मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ देखिए इसको मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद जो हमने यहाँ पे आलू जो रखे हुए हैं ना फ्राई करके, वो भी इसमें डाल देना है। तो आलू को डाल देते हैं इसमें।
तो यहाँ पे आलू को भी हमें अच्छे से भुनना है इसमें। तो ये दोनों चीज़ें हम अच्छे से यहाँ पे भुनेंगे। तो बस यहाँ पे अब डालते हैं कुछ मसाले। तो मसाले ना इसमें बहुत कम कम जाएंगे। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक छोटा सा टमाटर डाल रही हूँ और एक पिंच इसमें हल्दी डाल रही हूँ यहाँ पे मैं। और यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और नमक हम इसमें डालेंगे, मतलब थोड़ा सा नमक डालेंगे जो ना मटर की मिठास को ख़त्म ना करे, तो उस हिसाब से हमें यहाँ पे नमक डालना है। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच से थोड़ा सा कम यहाँ पे मैंने नमक डाला है। अब यहाँ पे हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे मटर को ना बहुत अच्छे तरीके से भुनना है। देखिए भुनते भुनते इसका कलर देखिए चेंज हो गया है, लेकिन अभी मैं इसको थोड़ा सा और भूनूंगी और इसका कलर थोड़ा सा और चेंज होएगा। अब ये देखिए भुनते भुनते कैसे अलग हो रहा है और अब देखिए कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। तो इस तरीके से आपको लगातार चलाते हुए कम से कम 10 से 15 मिनट इसको भूनना है लो टू मीडियम फ्लेम पे, तभी जो मटर का निमोना है बहुत बढ़िया बनेगा। अब अच्छे तरीके से भुन गया है। अब इसमें मैं डेढ़ ग्लास पानी डाल रही हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पतला नहीं अच्छा लगता है, वो आप पे निर्भर करता है आप कैसा खाना पसंद करते हैं, लेकिन डेढ़ ग्लास पानी इसमें इनफ है। तो बस यहाँ पे मैं पानी जो है डाल दे रही हूँ और इसको ढक के हम धीमी धीमी आंच पे पकने देंगे क्योंकि आलू जो हैं अभी थोड़े से कच्चे हैं इसमें, क्योंकि मोटे आलू हमने यूज़ किए हैं। लगभग ये नाइन्टी परसेंट गल गए हैं, टेन परसेंट रह गए हैं। तो बस यहाँ पे अब धीमी धीमी आंच पे इसको हम पकने देते हैं। ढक के मैंने ढक्कन लगा दिया और इसको मैं साइड में रख देती हूँ कढ़ाई को और छौंके की तैयारी हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ तीन चम्मच देसी घी डाल रही हूँ। इसमें छौंका लगाना बहुत ज़रूरी है और वो भी देसी घी का, क्योंकि इससे खुशबू ना बहुत अच्छी आती है और तभी जो टेस्ट है ना निमोने का एकदम अच्छे से आएगा। तो यहाँ पे तीन चम्मच मैंने जो घी है ना वो डाल दिया है। तो बस यहाँ पे घी डालने के बाद अब इसमें ना मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच यहाँ पे जीरा डाल देंगे और दो तेज़ पत्ता इसमें डाल देंगे और इसके बाद ना इसको थोड़ा सा यहाँ पे भुनने देंगे ताकि जो इसका अरोमा है ना वो घी के साथ अच्छे से मिल जाए। अब ना करना क्या है यहाँ पे, ये देखिए अच्छे से यहाँ पे ये भुन गया है ना। अब ये यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा मैंने प्याज लिया था जिसको एकदम बारीक काटा है, वो इसके अंदर आप डाल के ना अच्छे से इसकी भुनाई करेंगे। तो यहाँ पे देखिए वो आधा प्याज मैं डाल दे रही हूँ, तो सारा प्याज डाल देते हैं। तो बस इसको भी यहाँ पे भून लेते हैं, प्याज को जलाना नहीं है, यहाँ पे हमें भून लेना है। हल्का सा देखिए इसमें कलर आ गया है, पिंकिश शेड आ गया है। अब एक चौथाई चम्मच यहाँ पे मैं डाल दे रही हूँ हींग और बस अब ये छौंका तैयार है। चलिए इसको छौंका लगा लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए कढ़ाई मैंने जो गैस है ना बंद कर दिया है और अब छौंका लगा लेते हैं इसमें। तो फटाफट से छौंका लगाने के बाद इसका टेस्ट ना और दुगना हो जाएगा। तो बस छौंका लगा के बस एक मिनट के लिए इसको ढक के रखिए ताकि जो छौंके का जो अरोमा है वो अच्छे से आ जाए। और ये देखिए निमोना देखिए कितना बढ़िया बन के तैयार हुआ है। तो एक बार आप मेरे तरीके से बना के देखिए और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। कमेंट बॉक्स में मेरे को ज़रूर लिख के बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। Thank you.